बॉलिवूड एक्ट्रेस और मॉडल उर्वर्शी रौतेला एक बार फिर सुर्खियों में चाही हुई है दरसल इस बार वह अपने एक गाउन के कारण चर्चा में है आपको बता दें हाल ही में फिल्म फेर अवार्ड में उर्वर्शी रौतेला भी पहुंची थी उर्वर्शी यहां लाल रंग के काफी भारी गाउन में नजर आई इसमें उर्वर्शी काफी खूपसुदत तो लग रही थी लेकिन उनका ये गाउन इतना हैवी था कि उन्हें शो में चार कुर्सियों पर बैटना पड़ा उर्वर्शी रौतेला ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है इस वीडियो में वे कुर्सी पर बैटी हुई नजर आ रही है और क्रू के कुछ सदस्ये उनका गाउन सेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा ये एक काफी भारी रेड कार्पेट अनुभव था मुझे शो में चार कुर्सियों पर बैटना पड़ा लेकिन मैं अपने टीम के बिना ये नहीं कर पाती इसलिए आप सभी का शुक्रिया इस वीडियो को शेयर करने के बाद अब लोग उन्हें ट्रॉल कर रहे हैं एक युजर ने लिखा कितने लोगों की जगा लेकर बैटी हो वहीं एक अन्ये ने लिखा हम लोगों का कंभल भी इससे छोटा होता है वहीं तीसरे ने लिखा अगर आपको पता था कि इसे पहन कर आप परिशान होंगी तो आपने इसे पहना ही क्यों गौर्टलभै कि उर्वर्शी, पागल पंती, काबिल, हेट स्टोरी 4 जैसी फिल्मों में नजर आ चुकी है ब्यूर रिपोर्ट, नेशन वन नेशन वन की खबरों के अपडेट के लिए आप अपारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंदाई वीडियो को शेर करना न भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लोग इन करें www.nation1.tv पर अधिक जानकारी के लिए आप हमें Twitter, Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें Nation One के साथ